नमस्कार दोस्तों, मैं हृदय मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं DECODEexam के इस DAILY CURRENT AFFAIRS प्रोग्राम में। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बेहतर ढंग से कर रहे होंगे, और अगर नहीं कर रहे हैं भाई साहब तो करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि समय किसी का इंतजार नहीं करता है। और ध्यान रखना, यदि आपने जीवन में समय का के, अ, इंपॉर्टेंस को, उसकी महत्ता को अगर आपने नहीं समझा तो ध्यान रखना कि समय ऐसी लताड़ मारेगा आपको, ऐसे मुकाम पर आपको लाके छोड़ेगा कि आप कहीं के नहीं रहोगे। यानी कि जिसने समय का सम्मान नहीं किया, जिसने समय के साथ चलना नहीं सीखा, वो व्यक्ति जीवन में बहुत ही पीछे रह जाता है, असफलताओं से बहुत ही दूर रह जाता है। इसलिए अपने संघर्षों पर आप जो है, अ, अपने संघर्षों पर जो है आप विश्वास रखें, और आपको ये विश्वास रखें कि अगर आप संघर्ष कर रहे हैं तो बहुत अच्छी चीज होगी। अभी, अ, एक मेरा फ्रेंड जो है, अ, उत्तराखंड पीसीएस में एसडीएम हो गया, अभी जो रिजल्ट हाल ही में आया था, अ, फाइनली उसका कल ही मेरे पास फोन आया। हालांकि रिजल्ट तो आए हुए कई दिन हो गया, लेकिन कल उसका फोन आया और मुझे भी नहीं पता था। उसने बताया कि जो है, अ, मेरा सिलेक्शन हो गया और मुझे बहुत खुशी हुई। दृष्टि में हम लोग साथ में थे और शायद मैंने क्लास में बताया भी था इसके बारे में। तो हम लोग कोचिंग करते थे वहां पर, और उसके बाद जो है, अ, क्या कहते हैं, ऑप्शनल हम लोग बेसिकली करते थे। तो वो ऑप्शनल करने के बाद चला गया था घर, अपने उत्तराखंड चला गया था। तो उसके बाद, अ, कई लोगों ने उसको कहा कि भाई, अ, मतलब आप दिल्ली छोड़ के क्यों चले आए, वहीं पर रहना चाहिए था, ऐसा वैसा, ठीक है। लेकिन, अ, उसने वहीं पर रह के पढ़ाई की और एक प्रॉपर तरीके से उसने मेहनत की। उसने सभी चीज़ों को क्या किया, इग्नोर किया। मेरे कहने का मतलब यह है कि आप समय के साथ चलिए और साथ ही साथ में आप उन बिंदुओं को इग्नोर करिए जो आप पर बहुत ज्यादा पिंच करते होंगे कि यार तुम घर पे तैयारी क्यों करते हो, या तुमने ऑनलाइन कोचिंग क्यों ले ली है, तुमने इस कोचिंग में उस कोचिंग में तुमको एडमिशन लेना चाहिए था। कुछ नहीं, आपको जहां लगता है आप वहां एडमिशन लीजिए। आपको लगता है सेल्फ स्टडी करनी है वो करिए। आपको लगता है कि आपको शादी अभी नहीं करनी, मत करिए। लड़कियों को स्पेशली बहुत लोग बोलते होंगे कि शादी की उम्र हो गई, ये होगा वो होगा, कुछ नहीं, आप इग्नोर करिए। जिस फ्रेंड का मेरे सिलेक्शन हुआ है उसने भी कई बातें सुनी, लेकिन उसने तल्लीनता के साथ घर पे रह के पढ़ाई की, पूरी शिद्दत के साथ मेहनत की और उत्तराखंड ने इस समय जो है एसडीएम हो गया, कल ही फोन आया था, ठीक है। इग्नोर किया उसने। लेकिन तो मेरे कहने का मतलब यह है, और संघर्ष भी किया, क्योंकि सिंपल सी बात है, एक खास एज जब हो जाती है, 2019 की बात है, हम लोग कोचिंग करते थे, 2019 के बाद आज जो है 24 चल रहा है, ठीक है। तो ये संघर्ष लंबा होता है, लेकिन ध्यान रखना, यदि आप में पेशेंस है, यदि आप सम्मान करते हैं समय का, रिस्पेक्ट करते हैं टाइम का, यकीनन आपका सफलता जो है आपको जरूर मिलेगी, बशर्ते क्या है आप अपने ऊपर फोकस रखें, ठीक है भाई साहब। तो समय आपके पास नहीं है, इसलिए मैं कहता हूं कि एक एक मिनट इस समय आपके लिए क्या है, महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, और उसके पहले सूचना जो कि मैं डेली समय दे रहा हूं, सेम सूचना आपके लिए कि DECODEexam के माध्यम से इस समय क्या हो रहा है, इस समय RO/ARO जो है प्रीलिम्स 2024 वीडियो टेस्ट सीरीज चल रही है, इसमें 7000 प्रश्नों को आपको कराया जाएगा। इसके अलावा आपको टेस्ट सीरीज कराई जाएगी, 15 फुल सिलेबस टेस्ट सीरीज होगी इसमें। इसके अलावा इसमें 3000 क्वेश्चंस होंगे जो कि डिस्क्रिप्टिव टाइप में होंगे और आपको प्रश्न और उसकी व्याख्या की पीडीएफ मिलेगी। क्वेश्चंस जो आपको मिलेंगे वो कैसे रहेंगे भाई साहब, बाइलैंग्वेज क्वेश्चंस रहेंगे वो। और जो भी बदलता हुआ ट्रेंड है एग्जामिनेशंस का आपके RO/ARO का, उन्हीं के बदलते ट्रेंड के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे जिसकी आप प्रैक्टिस करेंगे। बहुत अच्छा प्रोग्राम है, इसको आप डिटेल्स में आप लोग देख लीजिएगा। हालांकि आजकल मैं डेली इसके बारे में बता रहा हूं क्योंकि प्रैक्टिस क्या है बहुत अहम है। आप बहुत पढ़ते हो ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप बहुत पढ़े को कितनी बार रिवीजन करते हो और साथ-साथ में रिवीजन के साथ उसकी कितनी प्रैक्टिस करते हो, यही क्या होता है मस्ट है। और प्रैक्टिस के लिए दो ही चीजें हैं, एक आपका पीवाईक्यूज और दूसरा आपका टेस्ट सीरीज, ठीक है। तो आप चाहें तो इस प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं। अगर आपको इस प्रोग्राम में जो है जुड़ना है तो आप क्या काम करना है, आपको आपको लिखना है वीडियो टेस्ट और उसको लिख करके आपको WhatsApp करना है 9506742546 पर, या आप WhatsApp कर सकते हैं 6307495944 पर, राइट राइट। तो यह हो गई आपको सूचना। अब हम आते हैं आगे, यानी कि आज हम लोग फटाफट क्या करते हैं, रिवीजन करते हैं भाई साहब। रिवीजन यानी कल का। तो हाल ही में टाइम मैगजीन के एआई के प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची में किस केंद्रीय मंत्री को शामिल किया गया था, तो वो अश्विनी वैष्णव है। कल हमने आपको डिटेल्स में इसके बारे में बताया था। इसके अलावा हाल ही में टेनिस खिलाड़ी लुइस अलाया का क्या हुआ है, निधन हो गया और उनका संबंध निम्नलिखित में से किस देशों, किस देश से था, तो वो था आपका चिली, ठीक है। और चिली के बारे में कल हमने आपको जानकारी दी थी। इसके अलावा हाल ही में कहां पर अंतरराष्ट्रीय सौर महोत्सव यानी का जो आईएसए है उसका आयोजन कहां पर किया गया, तो वो किया गया भाई साहब नई दिल्ली में। और कल हमने आईएसए यानी कि अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन के बारे में हमने आपको बताया था कि आईएसए का जो मुख्यालय है वो गुड़गांव हरियाणा में है। वर्ष 2015 में इसका गठन किया गया था। सम्मिलित देश कौन कौन से होते हैं, कर्क और मकर रेखा के बीच स्थित देश होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसे देशों में कर्क और मकर रेखा के बीच में सम्मिलित देशों में ऊर्जा की प्राप्ति ज्यादा होती है, सनरेज ज्यादा मिलती है, इसलिए सौर ऊर्जा का विकास वहां पर ज्यादा हो सकता है। लेकिन बाद में क्या हुआ कि इसमें जो है कर्क और मकर रेखा के बीच स्थित जो देश थे उनके अलावा भी अन्य जो देश थे उनको भी शामिल करने की घोषणा कर दी गई थी, ठीक है। इसके अलावा हाल ही में किसके द्वारा अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया भाई साहब, तो वो डीआरडीओ के द्वारा किया गया, याद रखिएगा। इसके अलावा अबू धाबी के क्राउन प्रिंस का नाम क्या है, जो कि अभी हाल ही में 3 दिवसीय भारत की यात्रा पर आए हुए थे, तो उनका नाम है शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान इनका नाम है। इसके अलावा अंतरराष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह मनाया जाता है भाई साहब आपका 8 सितंबर को। यह भी आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक। और अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हाल ही में हिंदू प्रकाशन समूह द्वारा प्रकाशित coffee table book ISRO exploring new frontiers to the moon the sun and beyond का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो इस पुस्तक का विमोचन बेसिकली किसके द्वारा किया गया? एस सोमनाथ के द्वारा किया गया। और एस सोमनाथ कौन है? इसरो के अध्यक्ष हैं। और जो कि आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है कि बताइए इसरो की स्थापना कब हुई थी और इसरो के अध्यक्ष कौन है, और कल हमने आपको इसरो के बारे में बताया भी था। इसके अलावा हाल ही में किस भारतीय को पहली बार एशियाई ओलंपिक परिषद यानी कि ओसीए का अध्यक्ष चुना गया है? तो वो चुना गया है पहली बार रणधीर सिंह को। और ये जो है क्वेश्चन क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, कल के प्रश्न का उत्तर अब देखते हैं हम लोग। कल हमने आपसे पूछा था कि बताओ भाई साहब बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया कब किया गया, तो वो 1957। कई बार ये ऑप्शन आपका 1956 भी हो सकता है, क्योंकि बेसिकली 1956 में इसका गठन किया गया तो 1957 में रिपोर्ट सबमिट की गई थी, तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन ऑप्शन में बेसिकली आपको 1957 ही देखने को मिलेगा, 56 कम ही देखने को मिलेगा, राइट, ध्यान रखना। चलो, और बलवंत राय मेहता समिति त्रिस्तरीय पंचायती राज के गठन का जो है उन्होंने ही खाका तैयार किया था, ठीक है, आपको पता होगा। और पंचायती राज व्यवस्था को सबसे पहले कहां पर भैया लागू किया गया, फटाफट इसको कमेंट करके बताइए, जो कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब आते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न क्या है कि हाल ही में किसे पैरा ओलंपिक 2024 के समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक बनाया गया है? किसे बनाया गया है? हरविंदर सिंह, निशा पटेल, मंजीत पटेल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हरविंदर सिंह को दरअसल अभी क्या किया गया है, जो समापन हो रहा है पैरालंपिक का, उसमें क्या किया गया है, ध्वजवाहक बनाया गया है। और उनके साथ में हरविंदर सिंह के साथ में प्रीतिपाल को भी जो है, यानी कि दो लोगों को, यानी कि हरविंदर सिंह और प्रीतिपाल को दरअसल क्या है, भारत का ध्वजवाहक बनाया गया है पैरालंपिक 2024 के समापन समारोह में। तो यह समापन समारोह का है। और अगर बात करते हैं उद्घाटन में कौन से, कौन दो, कौन दो लोग ध्वजवाहक थे, तो वो थे सुमित अंतिल और भाग्यश्री जाधव। ये दो लोग थे, जब उद्घाटन था तब उस समय ध्वजवाहक बनाया गया था। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने दल बदल नेताओं के लिए पेंशन को समाप्त करने का विधेयक पारित किया? तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Himachal Pradesh. Option number C is the right answer. ठीक, now next, तो हिमाचल प्रदेश ने भी क्या किया है, इसके लिए उन्होंने सदस्यों के पेंशन एवं भत्ते संशोधन विधेयक 2024 को पारित किया है। ठीक है, यानी कि अगर कोई नेता दल बदल करता है, ठीक है, तो उनके पेंशन और भत्ते को रोक दिया जाएगा, ऐसा विधेयक हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने अभी हाल ही में क्या किया है, पारित किया है। और एक क्वेश्चन अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, वो ये कि जो दल बदल संबंधी जो प्रावधान है वो 10वीं जो अनुसूची है उसके अंतर्गत दल बदल संबंधी प्रावधानों के बारे में जानकारी आपको मिलती है। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसको तुरंत कर लीजिए आप लोग क्या नोट कर लीजिए फटाफट आप लोग, ठीक। और अब अगर बात करते हैं अन्य तथ्यों की, तो अभी आपको पता होगा कि हाल ही में हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने ही लड़कियों की जो, जो उम्र है शादी करने की, उसकी उम्र क्या किया था, 21 साल कर दिया गया था। और ऐसा करने वाला हिमाचल प्रदेश पहला राज्य है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हिमाचल प्रदेश की अगर बात करते हैं तो राजधानी इसकी क्या है भाई साहब, शिमला है, पता होगा। मुख्यमंत्री कौन है, सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। और विधानसभा अध्यक्ष आपके एग्जाम में इस बार पूछ सकता है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश विधानसभा इस बार कई मुद्दों पर चर्चाओं में रही है। ऐसे में विधानसभा अध्यक्ष आपके परीक्षा में पूछ सकता है, तो बताइए कौन है अध्यक्ष विधानसभा के, तो वो है कुलदीप सिंह पठानिया। और अगर बात वहां के राज्यपाल की करते हैं तो राज्यपाल कौन है, शिव प्रताप शुक्ला, जो कि आपके एग्जाम के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे फैक्ट है। और मैप में आप लोग यहां पर हिमाचल प्रदेश को आप लोग क्या है देख पा रहे होंगे, एक तरफ इसके उत्तराखंड है, एक तरफ इधर पंजाब का एरिया है, ऊपर जम्मू कश्मीर है, और इधर फिर जो है इधर ऊपर के साइड में जो है क्या है लद्दाख, और एक सिरे पर क्या लगा हुआ है इसके चीन का एरिया लगा हुआ है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, वैश्विक स्तर पर प्लास्टिक प्रदूषण को करने वाला सबसे बड़ा देश कौन सा है, यानी कि वैश्विक स्तर पर पूरे वर्ल्ड लेवल पर ऐसा कौन सा देश है जो प्लास्टिक प्रदूषण करता है, वो कचरा करता है, वो कौन सा ऐसा देश है? तो भाई साहब वो सुंदर सा प्यारा सा अच्छा सा देश कौन सा है आपका, भारत है, यानी कि option number C is the right answer. Plastic pollution में भारत क्या बहुत आगे है, ठीक है। प्लास्टिक के पन्नियां देख लो और बाकी कूड़ा कबाड़ा देख लो, बहुत बेधड़क। मैंने एक दिन समझाया था कि आप लोग कोशिश क्या करिए कि जो कपड़े के झोले होते हैं उसका इस्तेमाल किया करिए, या लिफाफे जो कागज के होते हैं आप उनका इस्तेमाल कीजिए जो डिग्रेडेबल टाइप के होते हैं। आप प्लास्टिक के पॉलिथीन्स, प्लास्टिक के डिब्बे वगैरह का कम से कम इस्तेमाल किया करें। ये क्या है, हम्बल रिक्वेस्ट है। लेकिन दिक्कत क्या है, हर सामान प्लास्टिक के डिब्बे में पैक करके आती है, ठीक है। और भाई साहब जल्दी यह डिग्रेड नहीं होता है, नॉन डिग्रेडेबल में आता है प्लास्टिक, ध्यान रखिएगा। और इसको जलाओगे तो जान जलाने पर जो इसकी गैस निकलती है, धुआं निकलता है, वो और हानिकारक होता है। It's very very harmful for your environment, right. तो पढ़े लिखे हो भैया, पढ़े लिखे डबल मूर्ख वाला काम मत करना, ठीक है। प्लास्टिक का इस्तेमाल कम से कम करें, चाहे पॉलिथीन के फॉर्म में हो या किसी अन्य फॉर्म में हो, राइट, ध्यान रखिएगा। लेकिन दिक्कत क्या है कि आप पढ़े लिखे हो तो प्लास्टिक का झोला ले लोगे तो सामने वाले भाई साहब कहेंगे कि यार तुम तो झोला लेके चल रहे हो, शर्म आती है आपको। पॉलिथीन ले लोगे आप, उसमें शर्म आपको नहीं आएगी, क्योंकि आप तो एकदम पढ़े लिखे हो, एकदम नई नई रंग बिरंगी पॉलिथीन लेके चलोगे, डिब्बे लेके चलोगे। लेकिन आपको इस बात के लिए शर्म आएगी कि आप झोला लेके चलो। आप पढ़े लिखे हो, आपने एनवायरनमेंट पढ़ा होगा, आपने केमिस्ट्री में सारी चीजें पढ़ी होंगी, आपने बीएससी में पढ़ा होगा, प्लास्टिक बनाने की प्रोसेस पढ़ी होगी, सब जानते होंगे आप, लेकिन नहीं, आपको काम करना ही नहीं, आपको तो दिखावा करना है। भाई साहब ऐसा है, एनवायरनमेंट को बचा लो, नहीं तो एनवायरनमेंट जो है यानी पर्यावरण जिस दिन खराब हो गया ना, उस दिन कुछ भी बचने वाला नहीं है, दुनिया सच में पलट जाएगी, ठीक है। कई बार मैंने आपको स्टोरी बताई है दुनिया पलटने वाली, बताई नहीं बताई है, पलट जाएगी, ठीक है। चलो तो हालिया रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्तर पर प्लास्टिक प्रदूषण करने वाला जो देश है वो आपका सुंदर सा देश भारत है, ध्यान रखिएगा। और भारत में हर साल 1.02 करोड़ टन प्लास्टिक कचरा उत्पन्न होता है, बहुत बड़ा लेवल पर अपने आप में, ठीक। और दुनिया में सबसे ज्यादा प्लास्टिक कूड़ा फैलाने वाले देशों में भारत के बाद अगर दूसरे स्थान पर कोई सा देश है, कौन, कौन है वो? नाइजीरिया है। तीसरे स्थान पर इंडोनेशिया है और चौथे स्थान पर क्या है? चीन है। चीन अभी हाल ही में प्लास्टिक रिसाइकलिंग पर और प्लास्टिक प्रदूषण को कम करने के लिए व्यापक स्तर पर काम कर रहा है। थोड़ा सा पड़ोसी से सीखना चाहिए। पॉपुलेशन में तो हमने सीख लिया चीन से कि हम तो तुमसे आगे जाएंगे, तो पॉपुलेशन में तुम तो चीन से आगे निकल गए कि हम तो खूब पॉपुलेशन करेंगे, लेकिन चीन से जो अच्छी बातें हैं वो भी सीखने की कोशिश किया करिए, ठीक है। चलो, और भाई साहब पॉपुलेशन जो है बहुत बड़ा कारण है इन सब पॉल्यूशंस करने का, ठीक है। अगर जनसंख्या कम होगी तो चीजें क्या होंगी, कम होंगे, अदरवाइज जितने लोग उतने डिब्बे, <laughs> ठीक है। चलो नेक्स्ट है, हाल ही में तूफान यागी कहां पर आया? अमेरिका, चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो ये आया भाई साहब चीन, और चीन के बाद ये सीधे कहां पर चला गया? चीन के बाद यह गया भाई साहब, भाई साहब आपका वियतनाम में भी इसने जो है तबाही की। तो हो सकता है चीन की जगह पर वियतनाम भी आपके ऑप्शन में रख दे, ठीक है। तो हाल ही में टाइफून जो यानी कि तूफान जो यागी है चीन में आया, और तूफान यागी इस साल का ग्यारहवां तूफान है जो कि चीन के समुद्र तट से टकराया, और इसने पहले हैनान में दस्तक दिया यानी कि वहां पर आया, और उसके बाद फिर जो है गुआंगडोंग जो प्रांत है वहां पर पहुंचा, और उसके बाद फिर चला गया कहां पर भाई साहब, वियतनाम में टकराया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कहां पर जो है दूसरा अंतरराष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन का आयोजन किया गया? लखनऊ, पटना, नई दिल्ली, सहरसा। तो ये किया गया भाई साहब नई दिल्ली में। Option number C is the right answer. ये प्रश्न भी आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। तो दूसरा अंतरराष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। थीम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। थीम क्या है इसकी? थीम है संघर्ष से बचने और सतत विकास के लिए गंभीर चिंतन है। और सतत विकास शब्द आप लोगों को मैंने पढ़ाया भी है और ये आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। तो टास्क पहला आज का हमारा यह है कि एक बार आप लोग सतत विकास पर जो है नोट्स बना लें। एसडीजी जो गोल्स, सत्रह गोल्स जो हैं वो कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो 17 जो एसडीजी गोल्स हैं उसको रेडी कर लीजिएगा, ये पहला टास्क है। और सतत विकास, धारणीय विकास क्या होता है, इसको आप लोग डिटेल्स में पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से रेडी कर लीजिएगा। और निबंध के दृष्टिकोण से भी सतत विकास क्या है आपके एग्जाम के लिए जरूरी है, चाहे वो आरओ का निबंध हो चाहे वो पीसीएस का निबंध हो, ठीक। आल्सो यूपीएससी सम्मेलन का जो उद्देश्य था वो क्या है? नैतिक पत्रकारिता और गंभीर चिंतन को बढ़ावा देना तथा एशिया में पेशेवर बौद्ध मीडिया के एक नेटवर्क को स्थापित करना है, ध्यान रखिएगा। और जो ये आयोजन हो रहा है बेसिकली ये 11 सितंबर को इसका आयोजन किया गया, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस संस्थान के द्वारा अपना अंतरराष्ट्रीय परिसर अबू धाबी में स्थापित किया गया? ये जब होने वाला था, इसकी जब घोषणा की गई थी, तो ये प्रश्न मैंने आपको कराया था, अगर आपको याद होगा, आई थिंक मई या जून महीने में। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आईआईटी दिल्ली का जो एक परिसर है वो बेसिकली अब अंतरराष्ट्रीय लेवल पर अबू धाबी में स्थापित किया जाना है की घोषणा कर दी गई है, स्थापित किया गया है वहां पर, ठीक। और इसके अलावा अबू धाबी के जो अभी क्या हैं, जो क्राउन प्रिंस हैं शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, ये भारत की तीन दिन की यात्रा पर भी थे। इसको भी हमने आपको प्रश्न आपके एग्जाम में कराया है, ठीक है। तो आईआईटी दिल्ली का जो पहला परिसर इंटरनेशनल लेवल का है वो अबू धाबी में क्या कर दिया गया है, स्थापित कर दिया गया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, हाल ही में कहां पर भारत के पहले एशियाई राजा गिद्धों के संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है? ये वैश्विक लेवल का अपने आप में क्या है, पहला केंद्र हो जाएगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपी स्पेशल का क्वेश्चन है भाई साहब, याद रख लीजिएगा इसको, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या होगा? लखनऊ, महाराजगंज, पीलीभीत, हरदोई। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या, बी, यानी कि महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में, ठीक, याद रखिएगा इसको। तो उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में गिद्धों की एशियन किंग प्रजाति, ठीक है, याद रखिए प्रजाति एशियन किंग प्रजाति है, के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र क्या है, स्थापित किया गया है, जो कि इंपॉर्टेंट है। और केंद्र का नाम क्या होगा भाई साहब? केंद्र का नाम होगा जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। ओके, नेक्स्ट, यह केंद्र लुप्त प्राय प्रजातियों की आबादी में सुधार करेगा, जो वर्ष 2007 में से अंतरराष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की लुप्त प्राय सूची में क्या है, दर्ज है। और गिद्धों की संख्या क्यों कम हो रही है, वो क्यों लुप्त प्राय हो रहे हैं, आप सभी लोगों को पता होगा। डिक्लोफेनिक जो मेडिसिन है जो कि पशुओं के लिए इस्तेमाल की जाती थी, तो उसी की वजह से, यानी कि उन पशुओं को खाने की वजह से ही गिद्ध जो है क्या हो गए, एक्सपायर होते चले गए, उनमें डिफरेंट टाइप के डिजीज जो है कॉज होने लगी थी, ठीक है। बाकी जो आप लोग डीडी डीडीटी वगैरह इस्तेमाल करते हैं वो भी एक प्रमुख कारणों में रहा है इसके, ठीक है। और जो गिद्ध होता है वो क्या है, अपने आप में इकोसिस्टम में एक मेन रोल प्ले करता है। और अगर इकोसिस्टम यानी कि जो अपघटक के रूप में अगर ये चीजें नहीं रहेंगी तो क्या होगा, इकोसिस्टम डिसबैलेंस हो जाएगा, ठीक, पता होगा आपको। नेक्स्ट है, हाल ही में कहां पर अंतरराष्ट्रीय सहकारी गठबंधन यानी कि आईसीए महासभा और वैश्विक सहकारी सम्मेलन का आयोजन किया गया, कौन सा स्थान है आपका? तो अमेरिका है, नई दिल्ली, बीजिंग या काठमांडू। तो इस सम्मेलन का जो आयोजन है बेसिकली वो कहां पर किया जाएगा, नई दिल्ली में भाई साहब। और ये प्रश्न भी आपके एग्जाम के लिए क्या हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आयोजन कब से कब तक होगा भाई साहब? यह भी 25 नवंबर से 30 नवंबर 2024 के मध्य में इसका आयोजन किया जाएगा। और इसके अलावा कहां पर होगा? यह भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में होगा, ठीक। थीम क्या होगी इसकी? सहकारिता सभी के लिए समृद्धि का निर्माण करती है, ये इस वर्ष की क्या रहेगी, थीम रहेगी। और इसके अलावा एक पॉइंट और देखिए, कि वैश्विक सहकारी आंदोलन के लिए प्रमुख निकाय क्या, अंतरराष्ट्रीय सहकारी गठबंधन यानी जिसको हम लोग आईसीए बोलते हैं, के 130 साल के इतिहास में यह पहली बार होगा कि आईसीए महासभा और वैश्विक सहकारी सम्मेलन का आयोजन बेसिकली भारत द्वारा किया जा रहा है। और इसीलिए यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए क्या हो जाता है भाई साहब, महत्वपूर्ण हो जाता है। तो थीम इसकी कब से कब तक आयोजन होगा और कहां पर आयोजन होगा, ये तीन चार बिंदु आपको याद रखने हैं। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता वर्ष 2025 का आधिकारिक शुभारंभ भी इसी सम्मेलन में किया जाएगा। तो यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब आइए आज के प्रश्न पर, आज आपको इसका उत्तर देना है कि अंतरराष्ट्रीय जो साक्षरता दिवस है वो कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, 5 सितंबर, 6 सितंबर, 7 सितंबर या फिर 8 सितंबर। फटाफट आप लोग बताइए। यह प्रश्न हमने ऑलरेडी आपको जो है कराया हुआ भी है और मुझे उम्मीद है कि आप इसका उत्तर जरूर देंगे। भाई साहब प्लीज आप लोगों से कमेंट का जो आ, संख्या है वो प्लीज आप लोग बढ़ाइए। और आज हमारे लाइक्स का टारगेट क्या है, फटाफट आप लोग लाइक करिए। आज हमारा टारगेट कितना है, 300 प्लस का लाइक्स का टारगेट है। ये कल 250 क्रॉस कर गया था, आज का टारगेट है हमारा 300 प्लस लाइक्स का टारगेट है और अभी व्यूज 2000 नहीं पहुंच पा रहा है। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि 2K प्लस व्यूज आप लोग डेली पहुंचाइए। अभी 1.5 तक पहुंच पा रहा है, ठीक है, इसे 2K आप कराइए प्लीज, ये हमारी रिक्वेस्ट है। बाकी आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। मेरी बहुत सारी क्या है शुभकामनाएं हैं। और उसके पहले मुख्य परीक्षा का प्रश्न हम लोग एक बार जरूर देख लेते हैं। तो मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है कि बौद्ध धर्म क्या है और बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का क्या करना है, आपको वर्णन करना है। और बौद्ध धर्म क्या है ये आपके प्री के प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और मेंस में भी जो है यहां पर लिखने के लिए इसके बौद्ध धर्म की चीजें आती हैं। हमने कई बार आपको टास्क भी दिया है कि बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। आपके एंशिएंट हिस्ट्री में क्या है महत्वपूर्ण टॉपिक है सारे के सारे। और मौर्य समाज, सॉरी मौर्य साम्राज्य, गुप्त काल, मेडल हिस्ट्री में आप सूफी संत का चैप्टर और मुगल साम्राज्य पढ़ लीजिएगा। और बाकी तो मॉडर्न हिस्ट्री आप लोग अच्छे से पढ़ते ही होंगे, ठीक है। तो अब आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए, आपके एग्जाम्स आने वाले हैं। साथ ही साथ में एक बात और ध्यान रखिएगा कि अपने कुछ विषयों को आप लोग कोर सब्जेक्ट बना लीजिए कि इतने विषय को मुझे अच्छे से इस पर पकड़ बनानी है। ये सारे विषय जो होंगे, जो हमने चूज किए हैं 3 से 4 विषय, ठीक है, इन 3 से 4 विषयों पर आपको क्या फोकस करना है। 3 से 4 विषय आपके ऐसे होने चाहिए कि आप इन उन 3 से 4 विषयों पर इतनी जबरदस्त पकड़ बना लें कि उससे प्रश्न अगर आए तो आप उससे एक भी प्रश्न गलत ना कर पाएं। बाकी करंट अफेयर्स पर फोकस कर लीजिएगा, आपका पीसीएस का एग्जाम नहीं रुकेगा। प्लस करंट अफेयर्स भी आप जो है फोकस करते रहिएगा तो चीजें आपकी क्या हो जाएंगी, आपके फेवर में रहेंगी। और फिर वो चाहे आपका एग्जाम RO/ARO का हो या पीसीएस का हो, आपका एग्जाम नहीं रुकेगा। कोई दिक्कत अगर आपको पढ़ाई लिखाई में आती है प्लीज आप लोग कमेंट कर दिया करें, कमेंट के माध्यम से मैं आपके प्रश्नों को देख करके उसका शॉर्ट आउट कर दूंगा, ठीक है। मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much, bye bye, take care, all the best.